So नमस्कार दोस्तों, I am very excited today. I have Dr. Praveen Bhatia again with me today. He is the director of Bhatia Dentopulse. और कुछ सवाल मेरे मन में थे जो मैं इनसे पर्सनली पूछना चाहता था।
Sure.
So let me take this opportunity doctor साहब to listen from you.
Definitely, I'll try to answer.
Sir ये बताइए, ये कैविटी होती क्यों है?
Sir, cavity एक छोटा सा होल होता है जो दांत के अंदर हो जाता है। इसमें कुछ तो हमारा पार्ट है नेग्लिजेंस की वजह से, जैसे हम रात को ब्रश नहीं करते, बहुत से लोग ब्रश नहीं करते।
हाँ जी, हाँ जी,
मैं अपना अगर क्लिनिक का एक्सपीरियंस बताऊं तो 85% लोग नहीं करते हैं।
नहीं करते, वेरी ट्रू।
तो कैविटी भी जहां पर दांत में खाना फंस जाता है, ऑलरेडी बैक्टीरियाज हमारे मुंह में होते हैं, उनको अट्रैक्ट करता है वो खाना और वो खाते हैं, हमारे दांत के अंदर वो हल्का हल्का डीमिनरलाइजेशन होता है और वो कैविटी बन जाती है।
ओके,
कैविटी बनती है, खाना फंसना शुरू हो जाता है, फिर एक समय आता है दांत में दर्द होना शुरू हो जाता है। जब दर्द होता है then patient approaches, doctor साहब बड़ा दर्द हो रहा है, पहले शुरू शुरू में पानी लगता है, उसका इलाज ना करें तो वो बढ़ जाता है जब दर्द, तो फिर हमें रूट कैनाल करना पड़ता है।
ओ
तो कैविटी अगर ना बने इसके लिए ही आपको पहले से ही दो तीन मेंटेनेंस टिप्स होते हैं, रात को ब्रश करना और दो टाइम ब्रश करना, पानी में नमक डाल के कुल्ला करना, यही होता है कि हम कैविटी को बनने ही ना दें।
ना, very important, how simple yet very effective. और डॉक्टर साहब, you know somebody was asking me, दांत नहीं है, किसी वजह से टूट गए हैं, तो what are the options available today?
देखिए, पहले मैं आपको ये ज़रूर बताऊं कि दांत टूटने की दो तीन ही मेजर वजह होती हैं। या तो पायरिया हो गया एजिंग की वजह से, या गम्स में ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई, दांत हिलना शुरू कर देते हैं, या एक्सीडेंटली आपका कोई दांत टूट गया, या कोई दांत में इतना ज़्यादा इन्फेक्शन हो गया कैविटी की वजह से कि उसको आपको निकलवाना पड़ा।
Okay, hmm, okay,
जब मिसिंग दांत हो गए तो उसमें पहले चलन था प्लेट्स लगाई जाती थी, रिमूवेबल पार्शियल डेंचर, वो अब चलन नहीं रहा क्योंकि लोग नहीं उतारना चाहते, बार बार लगाना नहीं चाहते, क्योंकि वो आपके दांतों में और गम्स में चेंजेस ला देगा, आवाज़ चेंज हो जाएगी, खाने में भी मज़ा ख़त्म हो जाएगा।
हाँ जी, बिल्कुल
उसके बाद थोड़ा और समय रहते ब्रिजिंग हुआ, आसपास के दो दांतों को कटिंग करके उसके ऊपर एक सहारा लेके ब्रिज बना दिया गया।
बिल्कुल।
पर आजकल लोग और एडवांस हो गए हैं कि वो चाहते हैं हमारे आसपास के दांत को ना काटा जाए, उसमें वर्जिन दांतों को काटेंगे डेफिनेटली थोड़ी सेंसिटिविटी होगी या कुछ समय बाद रूट कैनाल की आवश्यकता पड़ सकती है। अब समय आ गया है समीर जी, लोग इम्प्लांट्स चाहते हैं। Every third person and the patient is coming, doctor साहब इम्प्लांट ही लगाना है। इम्प्लांट में एक जॉ बोन के अंदर टिटानियम का स्क्रू लगा दिया जाता है और उसको कस दिया जाता है, उसके ऊपर दांत लगा दिया जाता है। वो no, not at all, because आजकल इंजेक्शन इतने अच्छे अच्छे इफेक्टिव मोड्स आ गए हैं तो आपको बिल्कुल पेन नहीं होता है।
How painful is this? Oh,
और सबसे बड़ी बात, ये जीवन भर आपके साथ चलते हैं। It is a one time investment. और हाँ, आपकी चेकबुक पर जरूर लोड पड़ेगा, थोड़ा कॉस्टली है, बट डोंट वरी, क्योंकि आप तीन बार ब्रिज बनवाएंगे, उससे अच्छा एक बार इम्प्लांट कराया तब भी आपको सस्ता पड़ेगा। That's I told you it's a one time investment, और अपनी बॉडी पे इन्वेस्ट कर रहे हैं तो मेरे ख्याल से ऐसा कोई बुरी इन्वेस्टमेंट नहीं है।
One time investment, definitely. And also doctor साहब टेल अस, you know, कई बार क्या होता है दांत में इमीडिएटली दर्द शुरू हो जाता है बहुत ज़्यादा, and there are times when the doctor is not available, तो क्या घरेलू उपाय बंदा करे ताकि उस समय उसको
right, श्योर। इसमें क्या रहता है, जब कैविटी बड़ी हो जाती है तभी दर्द स्टार्ट होता है।
ओके
अगर हार्ट की बात माने, थोड़ा सा भी परेशानी होती है, आप इमीडिएट अपने हार्ट सर्जन के पास चले जाते हो।
बिल्कुल।
लेकिन दांत में हल्का सा भी दर्द होता है ना, तो लोग वेट करते रहते हैं, कोई प्रॉब्लम तो है नहीं, चले जाएँगे। तब तक आपकी वो कैविटी, आपकी नर्व्स जो दांत के अंदर हैं, तब तक उसको टच कर चुकी होती है और बहुत सीवियर पेन होता है। यकीन मानिए दांत का दर्द बर्दाश्त नहीं होता है।
बर्दाश्त नहीं होता, सही कहा सर।
तो उस समय ये करें कि आप तुरंत पानी में नमक डाल के गुनगुना करके उसके कुल्ले कर लें।
ओके
कुल्ले करते ही आपको थोड़ा रिलीफ मिलेगा। एक कोई एनाल्जेसिक उस समय पड़ा है वो खा लें। और आजकल पुराने दादी माँ के नुस्खे हैं, लौंग रख दिया जाए, उससे फर्क पड़ता है। नेक्स्ट एक मेरी वीडियो है यूट्यूब पर, दर्द से कैसे पाएँ राहत, तो उसमें आप देखिए मैंने बहुत सारी टिप्स दी हुई हैं।
अच्छा।
जैसे नमक के साथ आप सरसों का तेल अगर ऐड करके दांतों पे लगा ले तो उस समय दर्द कम हो जाता है। एटलीस्ट आप डेंटिस्ट के यहाँ पहुँचने तक आपका दर्द कम हो जाए।
तब तक ही
और एक टेबलेट बताता हूँ, कैटरॉल डीटी तकरीबन सबको पता होता है, तो वो ले लें, उस समय तक आराम आ जाएगा। रेस्ट ट्रीटमेंट बिना डॉक्टर के इंटरवेन के वो कंप्लीट ठीक नहीं होगा।
नहीं होगा,
It is not just like fever कि आपने फीवर हुआ, क्रोसिन खाई, ठीक हो गए।
बिल्कुल नहीं, ठीक है, टेम्परेरी रिलीफ डेफिनेटली मिल जाता
दांत का दर्द अपने आप कभी रिकवर नहीं होता है। टेम्परेरी रिलीफ मिल जाएगा आपको, थोड़ा सा सुविधा हो जाएगी। और एक अकल दाढ़ का दर्द बहुत भयंकर होता है, क्योंकि पीछे एक लास्ट दांत होते हैं चार हमारे, उसमें दर्द होता है, उसकी सिर्फ सर्जरी करके एक्सट्रैक्शन ही करनी पड़ती है। तो थोड़ा ध्यान रखें, आप खुद ध्यान, दांतों का ध्यान रखेंगे, दांत डेफिनेटली आपका ध्यान रखेंगे।
है, बिल्कुल। Very nice, very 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 simple. इसी तरह सर अब मेरी ख्वाहिश और बढ़ती जा रही है, कुछ थोड़े बहुत टिप्स बता दीजिए, you know simple tips which is which is going to help all of us.
नहीं, श्योर। हाँ देखो, तीन टिप्स मैं आपको बता रहा हूं। दो टाइम ब्रश करना बिल्कुल ना भूलें। सुबह का ब्रश आप करते हैं, एक घंटे बाद नाश्ता किया, दो घंटे बाद और कुछ खाया, पुराने वाले एसिड आपके स्टमक के अंदर चला गया, नया नहीं बनता है। लेकिन जब आप रात को ब्रश नहीं करते, the food stays in your mouth for about eight hours. जब आठ घंटे आपके मुंह में रहेगा, चॉकलेट खाते हैं बच्चे खूब, वो मीठे कंटेंट आपके मुंह में रहेंगे और ऑलरेडी मैंने जैसा बताया कि बैक्टीरियाज ऑलरेडी हैं, वो उसको हिट करेंगे और उसका भोजन बनेंगे, तो आपके माउथ में कैविटी होगी, दर्द होगी और बैड ब्रेथ, स्मेल इतनी आएगी आप खुद कहोगे। और आप मेरी एक ये टिप याद रखें, पंद्रह दिन मेरे कहने से आप रात को पेस्ट करके सोएं, मैं यकीन के साथ कह सकता हूं कि सोलहवें दिन आप बिना पेस्ट के सो नहीं पाएंगे।
सो नहीं पाए,
ये हो गया। एक warm saline gargle, warm saline में क्या है, हल्का गुनगुना पानी लें, नमक लें और कुल्ले करें सुबह और शाम, ज्यादा नहीं कर पाए दो टाइम भी कर लें।
एक आजकल फ्लॉसिंग का बहुत चलन है। फ्लॉसिंग होता है एक नायलॉन थ्रेड होता है, क्योंकि दांत के सरफेस को हम इधर से इधर से इधर से इधर से कर लेंगे, लेकिन सेंटर से जो बीच के सरफेसेस हैं उसको हम प्रॉक्सिमल सरफेस बोलते हैं। कैविटी तो वहां भी बनेगी, मीठा वहां भी लगेगा, कीटाणु वहां भी आएंगे, तो आप उसको फ्लॉसिंग एक थ्रेड से आप साफ कर लें, डेफिनेटली आपके दांत बहुत साल चलेंगे। और लास्ट स्टेप, अगर मान लीजिए छोटी सी भी प्रॉब्लम आपके माउथ में स्टार्ट हुई है, यानी एक कहें कि सेंसिटिविटी हो गई या हल्का सा दर्द हुआ, डोंट इग्नोर, इमीडिएट अपने डेंटिस्ट को दिखा लें, आपके रूट कैनाल तक नहीं पहुंचेगा, खर्च भी बचेगा, पेन भी नहीं होगी और आप अपने दांतों का अच्छे से ध्यान रख पाएंगे। और लास्ट टिप है रेगुलर चेकअप। जरूरी नहीं है पेन होने पे ही जाना है, अगर पेन नहीं है तब भी आप एक बार विजिट कर लें। ये यूएस यूके का एक कल्चर है कि वहां सिक्स मंथली आपका कंपलसरी है डेंटल चेकअप, पर हमारे हिंदुस्तान में जब तकलीफ होती है, दर्द होती है, तब हम सोचते हैं कि अब नंबर ढूंढें किसी का डॉक्टर का।
तभी आते
तो फ्रेंड्स, आपके दिक्कत कोई भी किसी तरह की भी हो, अब मुझे तीस साल हो गए हैं, हर तरह के लगभग मैंने पेशेंट्स देखे हैं, कोई दिक्कत होगी मैं नीचे फ़ोन नंबर अपने शेयर कर देता हूं। Telephonic consultation that is absolutely free, अभी आप करना चाहें कभी भी मेरे को फ़ोन कर दें, मेरे व्हाट्सएप पे नंबर हैं। एक काम करें, जब भी कोई आपको दिक्कत हो एक व्हाट्सएप पे अपने टीथ की पिक्चर और एक एक्सरे पॉसिबल हो वो डालें। आई ट्राई टू कि आपको तुरंत मैं उसका समाधान दे पाऊं। मेरा क्लिनिक Janakpuri bhatiad dentopulse के नाम से है, मैं एक सीनियर डायरेक्टर हूं और सीनियर Dental Surgeon हूं। तो समीर जी के साथ आज मेरा बातचीत करने का मन भी था, इन्होंने मुझे समय दिया, मैंने इनको समय दिया नहीं, इन्होंने मुझे समय दिया।
वंडरफुल सर, वन अरे नहीं sir, wonderful, thank you so much, thank you so much doctor साहब, thank you.
I am thankful to Sameer ji, thank you very much sir, thank you very much, all the best sir, all the best.